तो यहाँ पे हम लोग अभी सीखेंगे PHP के लिए जो वेरिएबल, PHP में जो भी वैल्यू रिक्वायर्ड होता है वो वैल्यू यूज़र से कैसे एक्सेप्ट किया जाए और फिर उसको PHP में पास करके कैसे उसके ऊपर प्रोसेसिंग किया जाए, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहला काम होगा, आ, हम लोग एक फॉर्म बनाएंगे। जो मैं प्रीवियस कोड है उसको यहाँ से मैं रिमूव कर देता हूँ, ठीक है। करना क्या, हम लोग को यहाँ पे एक फॉर्म बनाना है। सबसे पहले मैं ये पूरा खाली कर देता हूँ और फॉर्म कहाँ बनाएंगे, PHP का, ये तो PHP का टैग हो गया ना, तो PHP का बाहर बनाएंगे, मतलब बॉडी टैग के अंदर ही होगा लेकिन PHP का बाहर, क्योंकि हम लोग HTML के मदद से फॉर्म बनाएंगे, ठीक है। तो फॉर्म बनाने के लिए फॉर्म बनाने के लिए हम लोग को HTML में एक टैग होता है, टैग का नाम हो गया फॉर्म टैग, ठीक है। टैग का नाम क्या है, फॉर्म टैग यूज़ करना पड़ेगा। फॉर्म बनाने के लिए HTML में टैग जो होता है वो फॉर्म टैग है और इसी फॉर्म टैग के अंदर हम लोग फॉर्म का रिक्वायर्ड जो भी कोडिंग होगा उसको यहाँ पे अप्लाई करेंगे। फॉर्म मतलब समझ आ रहा है, जैसे तुम्हारा एप्लीकेशन फॉर्म हो गया, रजिस्ट्रेशन फॉर्म, कुछ भी किसी भी तरह का तुम फॉर्म बनाओ तो उसके लिए हम लोग फॉर्म टैग यूज़ करते हैं। ये HTML का कोड है, ठीक है, ये PHP का नहीं। तो फॉर्म टैग के अंदर ही अभी हम लोग क्या करेंगे, फॉर्म बनाने का कोड यहाँ पे इंप्लीमेंट करेंगे। तो सबसे पहले फॉर्म में क्या होता है, देखो फॉर्म में इनपुट टेक्स्ट होता है, टेक्स्ट फील्ड होता है। इनपुट टेक्स्ट कर, टेक्स्ट इनपुट करने के लिए टेक्स्ट फील्ड होता है। तो टेक्स्ट फील्ड अगर तुमको, जैसे अभी ये जो पेज है इस पेज को मैं सेव करके यहाँ पे एक बार मैं रन कर लूँ, इस पेज को मैं सेव हाँ करके यहाँ पे एक बार मैं रन कर लूँ। पेज का नाम क्या था हम लोग का, dot my P H P ना, my P H P dot P H P, यही था मेरे ख्याल से। हाँ, तो अभी तो खाली है, कुछ है नहीं यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे आप कुछ कंटेंट डाला ही नहीं हम लोगों ने। हाँ, तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, एक इनपुट, एक टेक्स्ट फील्ड लगाएंगे। टेक्स्ट फील्ड लगाने के लिए यहाँ पे हम लोग यूज़ करेंगे इनपुट टैग का, ठीक है। इनपुट टैग, इनपुट टैग में क्या होता है, टाइप होता है। इनपुट टैग में क्या होगा, टाइप होगा। और टाइप क्या देना है यहाँ पे हम लोग को, टाइप देना है टेक्स्ट। टाइप क्या देना है, टेक्स्ट, ठीक है। मैं इसको सेव करता हूँ और यहाँ पे आके इसको रिलोड करता हूँ पेज को। तुम देखो यहाँ पे एक टेक्स्ट फील्ड आ रहा है, नोटिस कर रहे हो ना। तो यहाँ पे यूज़र अपना वैल्यू प्रोवाइड कर सकता है, ठीक है। हालांकि ओनली टेक्स्ट फील्ड है तो इसको थोड़ा यूज़र को तुमको बोलना पड़ेगा यहाँ पे क्या प्रोवाइड करना है, तो उसके लिए एक लेवल भी लगा दो यहाँ पे, ठीक है। तो इनपुट टाइप टेक्स्ट, या तो इससे पहले तुम एक लेबल लगा दो। क्या लगा देंगे हम लोग यहाँ पे, एक लेबल। लेबल में लिख देंगे कि enter your age, say for example, या जो भी लिखो, ठीक है। Enter your name, enter your name. तो होगा क्या, यहाँ पे यूज़र क्या करेगा, अपना तो देखो इस तरह से आएगा एंटर योर नेम, ठीक है। तो यूज़र अपना यहाँ पे नेम प्रोवाइड करेगा, और तुम चाहे तो पूरा का पूरा फॉर्म को तुम सेंटर में ले सकते हो, क्योंकि फॉर्म टैग में ही एक प्रॉपर्टी होता है जो कि अलाइन, फॉर्म के लिए हर टैग के लिए ये प्रॉपर्टी तुम अप्लाई कर सकते हो। अलाइन सेंटर मतलब इसको हम लोग सेंटर में अलाइन कर देंगे, तो ये तुम्हारा फॉर्म जो होगा ये बीच में आ जाएगा, फॉर्म अभी बीच में आ गया, ठीक है। अगला जो है कि नेक्स्ट क्या करना है हम लोग को, जैसे यूज़र से हम लोगों ने उसका नेम पूछा, यूज़र से उसका तुम और भी कुछ मांग सकते, जो भी तुम चाहे यहाँ पे यूज़र से ले सकते हो, ठीक है। तो समझ लो कि मैंने यूज़र से उसका बोला कि एंटर योर एज, ठीक है, एंटर योर एज, तो यहाँ पे भी हम लोग क्या देंगे, इसको टेक्स्ट फील्ड ही देंगे, ठीक है, टेक्स्ट फील्ड लगा सकते हो यहाँ पे।
Sir, kindly ফেনটো বন্ধ কৰি দিব।
हम्म।
सर यूजर के एज तो अपन इंटीजर्स में इनपुट होगा ना?
हाँ कोई बात नहीं है, वो टेक्स्ट ले सकते हो। <clears throat> यहाँ पे नंबर का ऑप्शन भी होता है, जैसे एंटर योर टाइप में तुम क्या दे सकते हो, नंबर भी दे सकते हो। टाइप में क्या दे सकते हैं हम लोग यहाँ पे,
तब वो अल्फाबेटिकल ऑर्डर एक्सेस नहीं होगा।
इस तरह से आएगा। तो ये इस तरह से नंबर के लिए इस तरह से ऑप्शन आता है, ठीक है। तो टेक्स्ट भी दे सकते हो, ऐसे भी दे सकते हो, कोई बात नहीं, दोनों से काम होगा। तो जो लो जो भी हो, आ, तो यहाँ पे हम लोगों ने क्या किया, तो यूज़र से इस तरह से वैल्यू एक्सेप्ट करना है, तो इस तरह से हम लोग फॉर्म यूज़ करेंगे। क्या टैग का, फॉर्म टैग का। फॉर्म टैग के अंदर होगा इनपुट टैग, और इनपुट टैग में ही उस किस तरह का इनपुट लेना है, टेक्स्ट लेना है, नंबर लेना है, जो भी लेना है, यहाँ पे हम लोग उसके टाइप के हिसाब से और लेवल लगा दो, जो तुम अपने हिसाब से देना चाहते हो लेवल दे दो यहाँ पे। तो यहाँ पे एक बेसिक सा फॉर्म, अभी तो देखो कुछ नहीं, जस्ट हम लोग FORM HANDLING कैसे करना है वो भी सीखेंगे यहाँ पे। तो फॉर्म तो बन चुका है, एच टी एम एल में फॉर्म को बनाना है। उसके बाद इस फॉर्म से जुड़ा हुआ बाकी जो भी कोड होगा वो, मतलब फॉर्म से जो भी वैल्यू आएगा वो हम लोग कहाँ उसको हमको कहाँ पे कहाँ कहाँ पास करना है, पेज में पास करना है, ठीक है। तो यूज़र क्या करेगा, वहाँ पे कुछ वैल्यू डालेगा। यहाँ पे यूज़र क्या करेगा, अपना नेम डालेगा, जो भी हो एज डालेगा। तो वो एज एंड नेम मैं चाहता हूँ कि PHP में चला जाए, PHP, PHP में चला जाए। तो अभी यहाँ पे आ, मैं क्या करूँगा, PHP में अगर इसको वैल्यू को मुझे एक्सेस करना है तो मैं मुझे यहाँ पे एक काम करना पड़ेगा। आ, यहाँ पे कुछ इस तरह से लिखना है। अच्छा और एक चीज़ है, तुम यहाँ पे और एक चीज़ लगाओ यहाँ पे, जैसे ये तो है, जैसे मैंने दो टेक्स्ट फील्ड लगा दिया, क्योंकि दो टेक्स्ट फील्ड लगाने के बाद यूज़र के लिए कुछ ऑप्शन रखना पड़ेगा जहाँ पे यूज़र क्लिक करे कि ये क्लिक करते ये एक्शन हो जाए, ठीक है। मतलब कुछ एक्शन परफॉर्म कराने के लिए कुछ मुझे यहाँ पे एक और एक कंपोनेंट देना पड़ेगा। तो मैंने बटन दे दिया, चलो समझ लो। तो बटन देने के लिए तुम वही मैं यहाँ पे फिर से टाइप कर देता हूँ मैं, इनपुट इनपुट ठीक है। इनपुट, सॉरी इनपुट के लिए मुझे क्लोज नहीं करना है यहाँ पे। एंड यहाँ पे क्या देंगे, टाइप, ठीक है, इनपुट टाइप क्या देंगे हम लोग, सबमिट। सबमिट मतलब बटन का बात हो रहा है यहाँ पे, तुम बटन पे ले सकते हो यहाँ पे। तो इनपुट टाइप सबमिट, तो यहाँ पे आएंगे तो वो एक तरह से बटन यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। और अगर इसको तुमको एक के नीचे दूसरे को दिखाना है, सेकेंड लाइन में दिखाना है, तो तुमको पता है यहाँ पे न्यू लाइन में जाने के लिए बी आर टैग लगा दो, तो वो क्या हो जाएगा, न्यू लाइन में आ जाएगा।
ब्रेक हो
हाँ हाँ, लाइन ब्रेक, ठीक है। तो मैंने दो लगा, थोड़ा गैप आ जाएगा इसीलिए। तो इस तरह से तुम बी आर टैग लगा सकते हो यहाँ पे। तो मैंने इसको सेव कर दिया और अभी इसको तुम पेज को एक बार फिर से रीलोड करके देखो तो कुछ इस तरह से बनेगा, ठीक है ना। Enter your name, enter your age and submit. तो ये जो वैल्यू प्रोवाइड करेगा यूज़र यहाँ पे, वो कहाँ पे हम लोग पास करेंगे अभी, PHP पे। अच्छा, PHP में वैल्यू पास करना मतलब क्या, आप लोग यहाँ पे वैल्यू एक्सेप्ट करने के लिए कुछ कोड लिखना पड़ेगा। यहाँ पे कोड कुछ इस तरह से लिखेंगे अभी, जैसे क्या कि वैल्यू कब जाए, वैल्यू मतलब यहाँ पे क्या होगा, देखो कि ये क्या हो, मतलब जब यहाँ पे सबमिट में यूज़र क्लिक करे तो मैं क्या चाहता हूँ, क्या एक्शन परफॉर्म हो, वो तुमको डिसाइड करना है। अभी तुम एक्शन कुछ भी परफॉर्म करवा सकते हो यहाँ पे, लेकिन तुम क्या चाहते हो तुम्हारे ऊपर होगा, ठीक है। तुम किस लिए एप्लीकेशन बना रहे हो। तो मैं चाहता हूँ कुछ नहीं, जस्ट जो भी यूज़र यहाँ पे वैल्यू प्रोवाइड करे वो फिर से यहाँ पे डिस्प्ले हो जाए, शो हो जाए, और कुछ नहीं, बस अभी के लिए इतना ही। जो यूज़र यहाँ पे प्रोवाइड करेगा उसको मैं फिर से यहाँ पे शो पेज में ही कहीं पे कहीं मैं उसको कहीं ना कहीं उसको डिस्प्ले करवाना चाहता हूँ। तो मैं क्या करूँगा यहाँ पे उसके लिए, तो जब कहाँ पे क्लिक हो, सबमिट बटन पे क्लिक हो तभी, ठीक है। अच्छा, सबमिट को तुम इसका और अगर ठीक तरह से लिखना है तो तुम यहाँ पे इस तरह से भी लिख सकते हो, वैल्यू डाल दो, तो वहाँ पे जो टेक्स्ट सबमिट लिखा हुआ है उसकी जगह पे तुम दूसरा कुछ टेक्स्ट लिख सकते हो, जैसे मैंने दे दिया अपलोड, तो समझ लो मैंने यहाँ पे अपलोड लिख दिया, तो उसके जगह पे तुम्हारा क्या लिखा हो जाएगा, अपलोड लिखा हुआ जाएगा। तो जो भी हो अपने हिसाब से दे सकते हो, अपलोड लिखो, सबमिट लिखो, ठीक है। अच्छा, तो एक्चुअली अपलोड हम लोग देते हैं नॉर्मली कुछ इमेज वगैरह फाइल वगैरह देने के लिए, तब अपलोड देते हैं। नॉर्मली सबमिट ही रहने दो इसको, तो कोई बात नहीं, इसको हम लोग यहाँ पे इस तरह से सबमिट ही रखने दें, ठीक है। तो आ, मैं चाहता हूँ कि यूज़र जब क्लिक करे तो वो सिंपली पेज में ही शो हो जाए। तो उसके लिए मैं यहाँ पे PHP के अंदर एक स्टेटमेंट यूज़ करूँगा जिसका नाम हो गया इफ़ स्टेटमेंट, ठीक है। इफ़ इस सेट मतलब if is set, if is set dollar, मैं समझा रहा हूँ, पहले मैं कोड को लिख लूँ, डॉलर अंडरस्कोर पोस्ट তোমালোকৰ मैं हाँ तो देखो यहाँ पे अभी क्या करना है हम लोग को, जैसे यहाँ पे जो जो भी एच टी से जो भी डाटा आएगा, यूज़र यूज़र प्रोवाइडेड जो भी वैल्यू आएगा उसको मुझे क्या करना है, PHP तक पास कराना है, मतलब PHP में एक्सेस करवाना है। तो उसके लिए क्या करना है, हाँ, पहले तो यहाँ पे मैं एक काम करता हूँ, ये इफ़ इस सेट बाद में आऊँगा मैं, पहले कुछ यहाँ पे कुछ मुझे फॉर्म में कुछ और भी मॉडिफिकेशन करना पड़ेगा। मॉडिफिकेशन क्या है, देखो ये जो फॉर्म है, फॉर्म जो हम लोगों ने फॉर्म टैग लगाया है यहाँ पे ऊपर में, इसमें जैसे इसको तो मैंने अलाइन प्रॉपर्टी लगाया, इसका और भी कुछ प्रॉपर्टी है। प्रॉपर्टी क्या है, एक तो हो गया मेथड प्रॉपर्टी। मैं ये मेथड प्रॉपर्टी क्या है थोड़ा बाद में मैं अलग से समझा दूंगा, अभी जस्ट ये जान लो। मेथड प्रॉपर्टी के मदद से मतलब क्या होता है कि ये जो भी वैल्यू, ये जो भी वैल्यू यहाँ पे H T M L input field से आएगा वो वैल्यू इस मेथड के थ्रू ही, मेथड क्या होगा, मेथड होगा पोस्ट मेथड। मेथड दो हो सकता है, एक तो पोस्ट, दूसरा गेट। तो मैं बाद में समझाऊंगा पोस्ट एंड गेट के बीच में फ़र्क क्या है। अभी जस्ट जान लो कि जो भी वैल्यू आएगा इस मेथड के थ्रू, पोस्ट मेथड के थ्रू, मतलब एच टी एम एल का वैल्यू अगर PHP में पास करना है तो हम लोग या तो पोस्ट मेथड के थ्रू पास करवा सकते हैं या तो गेट मेथड के थ्रू पास करवा सकते हैं, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पे हम लोग पोस्ट मेथड यूज़ कर रहे हैं, तो इसीलिए यहाँ पे मेथड प्रॉपर्टी लगाना ज़रूरी है। मेथड प्रॉपर्टी नहीं दोगे तो इसका जो वैल्यू, जो भी यहाँ पे वैल्यू आएगा यूज़र से दिया हुआ जो भी डाटा आएगा वो यहाँ पे पास नहीं होगा, ठीक है। वो पोस्ट मेथड के थ्रू ही पास होता है। और अगला जो है यहाँ पे और एक मुझे प्रॉपर्टी लगाना है जो कि एक्शन प्रॉपर्टी है। एक्शन प्रॉपर्टी का मतलब क्या है कि जो भी आ, जो भी तुम्हारा PHP कोड है वो PHP कोड कहाँ लिखा हुआ है, इसी पेज पे लिखा हुआ है ना, यहाँ पे है ना PHP कोड, हम लोग यहीं पे लिखेंगे। ऐसा जो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि PHP कोड, PHP को जो कोड है तुम यहीं पे लिखो, तुम दूसरा किसी एक पेज बना के भी उसमें भी इसका कोड लिख सकते हो। ये जो हम लोग अभी कोड PHP का कोड लिख रहे हैं यहाँ पे, इस एच टी एम एल पेज में ना बना के, इस एच टी एम एल मतलब इसमें ना बना के, इस my P H P dot P H P page में ना बना के दूसरा एक PHP पेज बना के उस, उसमें भी हम लोग कोड लिख सकते हैं। तो तुमने कोड इस, इस, इसके लिए ये जो तुमने वैल्यू पास किया और वो तुमने उसका PHP कोड तुमने कहाँ पे लिखा, इस पेज पे लिखा कि दूसरा कोई पेज पे लिखा, ठीक है, उसका रिक्वायर्ड जो कोड है तो हम लोग तो यहीं पे लिखेंगे ना, तो यहीं पे होगा। तो इसीलिए जिस पेज में लिखोगे उस पेज का यहाँ पे नेम होगा। तो माई PHP, तो इस पेज का नाम क्या है, माई PHP, तो my P H P dot P H P, ठीक है ना। हम लोग इसी पेज में कोड रन करेंगे, इसीलिए my P H P dot P H P. अच्छा, अभी यहाँ पे काम हो चुका है। अभी यहाँ पे और एक काम बाकी है, जितना भी इनपुट फील्ड से, इन इनपुट फील्ड को जैसे मैंने इनपुट टाइप मैंने टेक्स्ट दिया था, इनपुट टाइप नंबर दिया था, इनपुट टाइप सबमिट दिया था, जितना भी इनपुट फील्ड है इनको मुझे एक नेम असाइन करना है, ठीक है। यहाँ पे एक नेम असाइन करना जरूरी होगा अभी, क्योंकि नेम के थ्रू ही इन इनपुट फील्ड्स को हम लोग पॉइंट मतलब रिफर करेंगे। तो कुछ भी नेम तुम दे सकते हो, नेम अपने हिसाब से कुछ भी दे सकते हो। जैसे मैंने इसका नेम दे दिया क्या, यूज़र नेम, या तो user N M, U S R N M, या तो पूरा लिख दो तुम यूज़र नेम, ठीक है। और यहाँ पे ये जो नंबर फील्ड है इसके लिए तुम एक नेम असाइन कर दो, मैंने इसका नेम दे दिया, इसका नेम दे दिया यूज़र एज, ठीक है। और ये जो सबमिट बटन है इसके लिए तुम, इसके लिए भी एक नेम असाइन कर दो। नेम मैं दे रहा हूँ इसको, मैंने दे दिया, चलो आ, बटन, या तो S B M submit, submit, ठीक है, सब। अच्छा, तो इस तरह से यहाँ पे हम लोग का फॉर्म का काम हो चुका है। अभी अगला स्टेप क्या होगा, इस फॉर्म के थ्रू जो भी वैल्यू आएगा उसको मुझे PHP में उसको एक्सेस करना है। तो मैंने बोला तो वो PHP में मैं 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 चाहता हूँ क्या जब बटन में क्लिक हो तभी वो PHP में जाके उसके ऊपर कोड एग्जीक्यूट, उसके ऊपर प्रोसेसिंग हो। तो बटन में क्लिक हो, ये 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 चीज़ अगर तुमको कोड में लिखना है तो हम लोग को लिखना है यहाँ पे इफ़ इज सेट. इसका मतलब क्या है, इफ़ इज सेट, इसका मतलब ये हुआ कि अगर क्लिक हो मतलब प्रेस हो, यूज़ हो, इज सेट सेट हो जाए, कौन सा, इफ़ इज सेट डॉलर, ये एक ग्लोबल वेरिएबल है, डॉलर अंडरस्कोर पोस्ट, ये एक वेरिएबल है जिसको जैसे हम लोगों ने लास्ट टाइम वेरिएबल डिक्लेयर किया था डॉलर देखे, तो ये भी एक वेरिएबल, लेकिन ये ग्लोबल वेरिएबल, ठीक है। Dollar underscore post, if is set dollar underscore post, उसके बाद मुझे ये स्क्वायर ब्रैकेट लगाना है और कॉमा के अंदर मुझे क्या देना है, वो जो बटन का नेम है, क्या है, name S B M, name क्या है, एस बी एम।
S B
इसका मतलब ये हुआ, ये पूरा लाइन का मतलब ये हुआ, अगर एस बी एम नाम वाला बटन में क्लिक हो तब तब क्या होना चाहिए, तो जो भी होना चाहिए उसका मैं अभी कोड लिखूंगा। तो मैंने उसको इफ स्टेटमेंट के थ्रू मैं यूज कर रहा हूँ। तो अगर if is set, if is set dollar underscore post S B M, अगर एस बी एम बटन में क्लिक हो तो उसके अगेंस्ट में क्या एक्शन परफॉर्म होना चाहिए, तो मैं ये उसका बॉडी होगा, इफ़ का ये बॉडी हो गया, तो इसी में मैं इसका बॉडी के अंदर ही मैं जो रिक्वायर्ड कोड है वो लिखूंगा मैं अभी। तो क्या एक्शन परफॉर्म होना चाहिए, मैं चाहता हूँ कि जो भी वैल्यू इनपुट टेक्स्ट जो भी वैल्यू इनपुट टाइप टेक्स्ट में आया उसको मैं उठा के कहीं वेरिएबल पे रखूँ, और जो भी वैल्यू इनपुट टाइप नंबर में आया उसको मैं उठा के कहीं दूसरा और एक वेरिएबल में रखूँ। तो मैं यहाँ पे मैं दो वेरिएबल ले लेता हूँ, एक मैंने ले लिया नेम नेम वेरिएबल और दूसरा मैंने ले लिया क्या, एज वेरिएबल। वेरिएबल का नाम तो, तो पता है तुमको, कुछ भी दे सकते हो अपने हिसाब से। और जो भी अभी मैंने दो वेरिएबल लिया, इन दो वेरिएबल में मैं क्या चाहता हूँ कि वो जो वैल्यू है वहाँ पे आके स्टोर हो जाए। तो इस तरीका क्या है लिखने का इसका कि dollar underscore post, dollar underscore post और कौन सा कौन सा फील्ड का वैल्यू आके यहाँ पे असाइन हो जाए, यूज़र नेम वाला।
User
सो यहाँ पे लिखना पड़ेगा मुझे यूज़र नेम, इसका नेम लिखना है, इस फील्ड, इस इनपुट टाइप टेक्स्ट फील्ड का मुझे नेम लिखना है। सो नेम क्या है, यूज़र नेम, ठीक है। और वही यहाँ पे भी होगा सेम, तो इसको मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ पे मैं इसको कॉपी करके इस बार इसका नेम क्या होगा, age, user age, user age हो गया।
User
तो ये दोनों फील्ड में जो भी वैल्यू आया उसको उठा के एक को यहाँ पे रखा गया, दूसरे को इस वेरिएबल पे रखा गया, बस। तो इसका वैल्यू मेरा यहाँ पर तक पहुँच चुका है। जो भी मेरा PHP का पेज का जो भी वैल्यू है मेरा, सॉरी HTML के टेक्स्ट फील्ड से जो भी मुझे वैल्यू मिला यूज़र से, वो वैल्यू मेरा PHP के अंदर आ चुका है वेरिएबल में। अभी तुम इसको लेके जो करना है करो, तो सिंपली मैं इसको आउट यहाँ पे इको करके डिस्प्ले आउटपुट करा दे रहा हूँ, ठीक है। तो इको क्या लिखना है तुमको, जो भी लिखना है लिखो, द हेलो मिस्टर, जैसे मैं यहाँ पे लिखता हूँ हेलो मिस्टर, क्या नाम दिया है उसने, उसने जो भी नाम दिया वो तो नेम वेरिएबल में आएगा ना, उसने जो भी नेम दिया कहाँ पे आएगा, नेम में आएगा। So dollar hello mister dollar name की your age is dollar age, ठीक है, ऐसे ही जस्ट एक आउटपुट देने के लिए। तो बस अभी इसको हम लोग रन करके देखते हैं क्या होता है। चलो, तो यहाँ पे मैंने लिखा राजू और एज मैंने दे दिया समझ लो 23, और सबमिट करता हूँ तो अच्छा यहाँ पे आउटपुट नहीं आ रहा है। Submit echo mister dollar hello मेरे कहीं पे कुछ गलत हुआ है, एक बार चेक कर लेते हैं हम लोग। हाँ तो देखो ये ऑलरेडी हो चुका है क्योंकि हम लोग पेज को रिफ्रेश नहीं किया था हम लोगों ने लास्ट टाइम। रीलोड कर लेते हैं पेज को, तो फिर से यहाँ पे टाइप करते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे टाइप किया अनिल, अनिल, और मैंने एज दे दिया सपोज 56 और सबमिट करते हैं तो यहाँ पे देखो hello mister Anil your age is 56, so वो एज इट इज़ यहाँ पे आउटपुट हो रहा है। कोड मेरा वही है, कोड मैंने कुछ चेंज नहीं किया। तो इस तरह से हम लोग समझ में आ रहा है? FORM HANDLING, ये काइंड ऑफ FORM HANDLING हो गया। एच टी एम एल फॉर्म को कैसे हैंडल करना है, उससे जो भी वैल्यू आ रहा है उसको कैसे, तो इस, इस, इसके थ्रू हम लोग एक छोटा मोटा एप्लीकेशन भी बना सकते हैं। जैसे क्या कि जैसे समझ लो दो नंबर ऐड करने का एक एप्लीकेशन बना सकते हैं यहाँ पे। तो तुम यूज़र से बोलो कि एंटर द फर्स्ट नंबर, समझ लो कि enter the first number and then enter the, यहाँ पे हो जाएगा सेकंड नंबर, ठीक है, एंटर द सेकंड नंबर। तो मैंने यूज़र से दो, दो नंबर ले लिया, ठीक है, ये तुम टेक्स्ट ही कर दो, कोई बात नहीं यहाँ पे। तो यहाँ पे इसको रहने दो, चेंज कर सकते हो, नहीं भी कर सकते हो। अच्छा, अगला स्टेप मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मैंने एक थर्ड वेरिएबल ले लिया, मैंने एक थर्ड वेरिएबल ले लिया जहाँ पे मैंने क्या कर दिया, इसको नेम ना देके एन एम वन मतलब नंबर वन, और ये हो जाएगा एन एम टू, ठीक है। और let me have one more variable that is result. Result equal to, तुम लोगों को पता है वेरिएबल के ऊपर हम लोग अरिथमेटिक ऑपरेशन अप्लाई कर सकते हैं, जैसे मैंने लास्ट टाइम समझाया था, जैसे N M one plus, N M two, ठीक है। और इसको रिजल्ट इको कर दो, वही बात है फाइनली इको, तो यहाँ पे लिख दो द टोटल, यहाँ पे लिख दो द टोटल वैल्यू या तो सम इज, इस तरह जो भी लिखो, ठीक है। मैंने यहाँ पे लिखा ये कि total value is dollar result, ठीक है। इसको सेव करते हैं एक बार, इसको रन करके देखते हैं हम लोग क्या होता है यहाँ पे। तो आ, हाँ कहाँ पे कुछ,
सेमीकोलन सेमीकोलन इक्वल प्लस।
इको को क्लोज नहीं किया।
हाँ हाँ सेव करते हैं इसको। रिजल्ट तो क्या आ रहा है यहाँ पे, total value is fifty six, non numeric eighteen. एक बार रन करके देख लेते हैं इसको, जो गलत है उसको ठीक कर लेंगे बाद में। जैसे मैंने दिया वैल्यू, जैसे मैंने दिया ट्वेल्व एंड थर्टी फोर सबमिट, ठीक है, सही आ रहा है अभी। The total value is forty six, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पे दिया fifty six and seventy eight, one thirty four. So एक छोटा मोटा तुम्हारा एप्लीकेशन भी बन चुका है यहाँ पे कि तुम दो वैल्यू यूज़र से लेके उसको ऐड करके ऐड भी करवा सकते हो। तो this is how to do How to handle form, form कैसे कैसे हैंडल करना है एच टी एम एल में, समझ में आ रहा है बात? तुम इस तरह से एक छोटा मोटा एप्लीकेशन भी बना सकते हो। तो यूज़र से जो भी लेना है लो, उसके ऊपर जो भी तुमको प्रोसेसिंग करना है वो बैकग्राउंड में प्रोसेसिंग कहाँ पे होगा, PHP पे होगा। और यूज़र से जो भी तुमको वैल्यू एक्सेप्ट करना है वो तो फॉर्म तुम एच टी एम एल बना के फॉर्म बना के ले लो, बाकी तुम डिसाइड करो तुमको क्या करना है। So this is a simple web application where we are going to add two values, two numbers. That's clear.